सो हेलो एवरीवन, एक और वीडियो में आप सबका स्वागत है। ये वाला जो वीडियो है ये आई थिंक छठा वीडियो है। आप यहाँ पे देख लो, एक सेकंड मैं आपको दिखा भी देता हूँ। ये देखो, ये पांच वीडियोस ऑलरेडी अपलोड हो चुके हैं। ये एक, ये दो, तीन, चार, पाँच, इन दोनों का थंबनेल आपको सेम दिख रहा होगा। मैंने गलती से सेम लगा दिया था बट मैंने चेंज कर दिया है, तो होप कुछ देर में चेंज हो जाएगा। सो, एक और वीडियो में हम आ चुके हैं। बाकी ये जो पांच वीडियोस है, इन पांच वीडियोस का लिंक आपको आई बटन पे मिल जाएगा। मैं आपको बोलूँगा आप देख लेना इन पांचों वीडियोस को, काफ़ी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट न्यूज़ और जो भी वीडियोज़ है आपको वो देख करके समझ में आ जाएगा, थंबनेल देख करके कौन सी कंपनी का या फिर कौन से शेयर का न्यूज़ है, तो वो वीडियो देख लेना आपको जो सही लगे। एंड मैं तो बोलूँगा सारा देख लेना, तो आपको एक आइडिया लग जाएगा कि मार्केट में क्या-क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है। खैर आगे बढ़ते हैं आज के न्यूज़ के बारे में, अभी के न्यूज़ के बारे में बात करते हैं। सो इसे मैं क्लियर कर लेता हूँ। एंड हाँ गाइज, आपको एंड स्क्रीन पे जो कार्ड मिलता है उसमें भी मैं आपको चार वीडियोज़ मैक्सिमम दे सकता हूँ। एंड आई बटन पे भी मैं आपको शायद पाँच वीडियोज़ ही मैक्सिमम दे सकता हूँ, तो वो आप देख लेना। बाकी आप चैनल पे जा करके देख लेना, मैंने आपको चैनल पे दिखा भी दिया है कौन कौन से वीडियोज़ आज के हैं। ये स्टार्टिंग के पाँच वीडियोज़ यहाँ तक, ये एक दो तीन चार पाँच। सो आगे बढ़ते हैं। सबसे पहला न्यूज़ बात करते हैं HCL Tech के बारे में। HCL Tech का ये, ये न्यूज़ थोड़ा पहले का है, मतलब आज सुबह ये न्यूज़ आ गया था, बट ठीक है, क्या न्यूज़ है वो देखते हैं। HCL Tech drops one percent after JP Morgan puts it on a negative catalyst watch. तो यहाँ पे जेपी मॉर्गन ने एक तरह का कह लो, इसको नेगेटिव कैटलिस्ट में रखा हुआ है, नेगेटिव कैटलिस्ट वॉच में रखा हुआ है, और इसी वजह से HCL Tech पे थोड़ा सा भी ये कह सकते हो नेगेटिव इंपैक्ट पड़ सकता है इसके वजह से। आगे अगर हम न्यूज़ के बारे में बात करें, HCL Tech share price witness a decline of one percent on Wednesday, जो भी चीज़ है वो लिखा हुआ है ऊपर में ही सेम चीज़। HCL Technology traded one percent lower on Wednesday, same ही चीज़ लिखा हुआ है। Okay, of the quarter four F Y twenty twenty three earnings is like to, likely to be released on April twenty. Okay, so इसका जो क्वार्टर फोर है ये ट्वेंटी अप्रैल को ये जो है आएगा क्वार्टर फोर, इसका जो भी क्वार्टर फोर के अर्निंग्स होंगे। एंड uh, वो चीज़ को देख करके शायद फिर से ये जो है HCL Tech का जो भी जेपी मॉर्गन ने इसको नेगेटिव में रखा है उसको चेंज कर सके। एंड इसके साथ ही यहाँ पे लिखा हुआ है the brokerage remains cautious on the overall IT sector and sees downside risk in earnings multiplies from weak fourth quarter. So यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि IT sector का फोर्थ क्वार्टर जो है मल्टीपल कंपनीज का वीक ही आ सकता है ड्यू टू आप कह सकते हो मैक्रो इकोनॉमिक फैक्टर और ये सब कुछ। मैंने आपको एक वीडियो में बताया भी था, मैं आपको वो वीडियो दिखा देता हूँ, एंड अगर होगा तो मैं लिंक प्रोवाइड कर दूंगा अभी आई बटन पे, बट मैं आप, एक बार आपको दिखा देता हूँ IT sector का न्यूज़ कहाँ पे है, कहीं पे ये देखो यहाँ पे है डिक्लाइन इन IT sector. इस न्यूज़ को आप देख लेना, क्रिसिल रेटिंग्स ने इस चीज़ को बताया था, तो ये आपको आई बटन पे भी मिल रहा होगा, तो देख लेना। आगे बढ़ते हैं, ये था HCL Tech। And उसके बाद Paytm। HCL Tech के बारे में एक चीज़ बताता हूँ, इतनी बुरी कंपनी नहीं है, मतलब ऐसा जो इसने नेगेटिव में रख दिया है तो पता नहीं क्यों, बुरी कंपनी तो वैसे है नहीं, तो पता नहीं कुछ सोच के रखा होगा, देखते हैं अब क्या होता है आगे। वैसे कुछ मुझे नहीं लगता कुछ इंपैक्ट इतना पड़ने वाला है, फिर ये वापस से नेगेटिव से हट जाएगा, देखते हैं जो भी होगा। अगला न्यूज़ है पेटीएम के बारे में, 27% year on year rise to reach 90 million average transacting users in quarter four, तो इसका एक तरह से राइज है, देख सकते हो। क्वार्टर फोर के बारे में थोड़ा सा न्यूज़ है, फाइनल नहीं है क्योंकि क्वार्टर फोर आएगा तो फाइनल होगा, बाकी आप यहाँ पे डिटेल थोड़ा पढ़ सकते हो। Paytm saw its quarter four average monthly transaction, मतलब M T U, every, average monthly transacting users, यहाँ पे एम टी यूज का फुल शॉर्ट फॉर्म है, rise by 27% year on year, 90 million for the quarter ended March 2023, मतलब क्वार्टर फोर की बात हो रही है। The fintech major informed exchange, मतलब ये जो टाइम है। Merchant payment volumes G M V, okay, for the quarter stood at 3.26 lakh crore, मतलब 44 billion with Y O Y growth of 40%, मतलब इसमें भी ग्रोथ है, अच्छी बात है। Paytm noted it continued growth in payments and loan distribution business as it strength, uh, strengthened leadership in offline payments with 6.8 billion deployed devices. And यहाँ पे कुछ डिवाइसेस के बारे में बात की गई है। देन उसके बाद यहाँ पे क्वार्टर फोर सौ four thousand four hundred sixty eight crore, मतलब इतना million worth of loan disbursement via the platform, a growth of 206% YOY. It added our loan distribution business in partnership with our lender partners continue to gain scale and 4.1 million loans, uh, growth of 63% YOY. तो यहाँ पे जो भी है, यहाँ पे लोन बिजनेस के बारे में थोड़ी सी बात की गई है कि यहाँ पे जो, अ, यहाँ पे जो है continued growth in payments and loan business distribution जो है उसमें ग्रोथ कंटिन्यूड है। एंड जो कुछ नंबर्स यहाँ पे रखे गए आपने समझ लिया होगा। एंड ये चीज़ आपको डिटेल में और जो है इसका क्यू फोर का रिजल्ट जब आएगा तो आपको और भी डिटेल में इसके बारे में पता चल जाएगा। पेटीएम के बारे में सब कुछ ठीक है, बस हाँ थोड़ा सा प्रॉफिट जो है इसमें नहीं है, बाकी तो इसका बिजनेस तो काफ़ी अच्छा है। तो जो भी है देखते हैं क्या होता है आगे। देन एक न्यूज़ है bharat dynamics के बारे में, अभी पता है आपको ये डिफेंस सेक्टर बहुत ज़्यादा बूम कर रहा है। देन यहाँ पे एक न्यूज़ आता है bharat dynamics से, वहाँ पे क्या है रेवेन्यू डिक्लाइन कर गया है, प्रोविजनल रेवेन्यू जो है एफ वाई ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का वो फॉल कर गया है, इसी वजह से यहाँ पे कुछ इंपैक्ट आएगा। देन यहाँ पे देख सकते हो shares of Bharat Dynamics slipped in early trade जो भी है, the company clocked in provisional revenue of 2458 crore in FY23, reflecting a 12.8% decrease as compared to 22's जो कि है 2817, मतलब ये जो है 2817.2 करोड़ था एफ वाई ट्वेंटी टू में, देन वो डिक्रीज होकर के एफ वाई ट्वेंटी थ्री में 2400 पे आ चुका है। एंड uh, यही है शायद <clears throat> सॉरी। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो है प्रोविजनल रेवेन्यू का जो डिक्रीज है, एंड uh, यहाँ पे देख सकते हो, uh, 12.8% डिक्रीज है इस चीज़ का। तो brokerage firm ICICI Direct said it in a note decline in revenue was below their expectation and even the management has guided for a 10 to 12% year on year growth and a top line. तो यहाँ पे और कुछ चीज़ें लिखी गई है एंड ये जो है uh, क्या हो रहा है मार्केट में उसके बारे में लिखा गया है। तो ओवरऑल वही है कि प्रोविजनल रेवेन्यू जो है वो यहाँ पे जो है डिक्रीज हुआ है। एंड यहाँ पे एक और चीज़ है, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पे तो 2800 से जो है 2400, मतलब uh, 2800 से 400 पे आ चुका है एंड 12.8% का जो है ये डाउनफॉल है।
आगे बढ़ते हैं। देन हिंदुस्तान जिंक के बारे में एक न्यूज़ है। Hindustan Zinc share gains two percent as refined metal output hits record high in FY twenty three. तो हिंदुस्तान जिंक का जो रिकॉर्ड मेटल आउटपुट है यहाँ पे आप देख सकते हो, Hindustan zinc traded two percent higher. ओ ये आज का जो है जो भी ये है आ, मतलब मार्केट में जो भी चीज़ हो रहा है वही चीज़ यहाँ पे लिखी हुई है। The company's refined metal production was seven percent on year at ten point three lakh tons for the fiscal ended March 31. It says uh, press release. Uh, it said in a press release, uh, it was the first time that the production of refined metal has breached 1 lakh tons figure. मतलब यहाँ पे ये uh, एक रिकॉर्ड हाई तक तो गया ही है, लेकिन फर्स्ट टाइम जो है ये वन लाख टन यहाँ पे देख सकते हो 10.3 लाख टन जो है, तो यहाँ पे वन लाख टन का जो फिगर है वो यहाँ पे ब्रीच कर दिया गया है। फर्स्ट टाइम की बात है। The company said higher production was due to better plant availability, consistent uh, minded consistent minded mining metal flows from mines. मतलब यहाँ पे जो है माइन से कंसिस्टेंट मेटल फ्लोज एंड ये सब के वजह से, इग्नोर करना गाइस नोटिफिकेशन साउंड को, तो इन सब चीज़ों के वजह से यहाँ पे जो है ऑल टाइम कह सकते हो एक हाई, ऑल टाइम हाई या फिर रिकॉर्ड हाई जो है रिफाइंड मेटल का जो है एक तरह से एक्सट्रैक्शन आप कह लो या फिर प्रोडक्शन जो भी है, तो वही चीज़ है। आगे बढ़ते हैं, ये अच्छी न्यूज़ है हिंदुस्तान जिंक के लिए। आगे न्यूज़ है Cyient के तरफ से, Cyient की तरफ से Cyient share surges five percent on leadership recast. तो यहाँ पे जो है कुछ uh, जो है एम डी एम डी में चेंजेस हुए हैं, यहाँ पे आप पढ़ सकते हो। Jumped five percent after the company announced key leadership changes, leadership changes including appointment of Krishna Bodanpu, जो भी है, अगर प्रोनाउंसिएशन मेरा गलत है प्रोनाउंसिएशन तो थोड़ा छोड़ छोड़ देना मुझे। And as executive vice chairman, मतलब ये जो कृष्णा जी है वाइस एग्जीक्यूटिव वाइस चेयरमैन है एंड एमडी दोनों है। एंड ये जो Karthikeyan Natarajan as executive director and CEO, okay so vice chairman and MD ये है, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर एंड सीईओ ये है, तो इनका जो है चेंज हुआ है। एंड आगे आप यहाँ पे पढ़ सकते हो वही चीज़ लिखा हुआ होगा, current president and global head of aerospace and rail communication Prabhakar, okay so यही चीज़ है, मतलब यहाँ पे कुछ चेंजेस हुई है, ये वीडियो पॉज करके आप पढ़ लेना, मतलब क्या चेंज हुआ है क्या हुआ है। मैंने आपको बता ही दिया कि मेन जो चेंज है वो यहीं पे है कि uh, कृष्णा जी का चेंज, मतलब कृष्णा जी आए हैं एज एन अपॉइंट किया गया कृष्णा जी को MD and vice chairman, executive vice chairman and director, executive director and CEO जो है वो कार्तिकेयन जी है। सो बस गाइज यही थे चार न्यूज़, चार या पाँच, सो पाँच न्यूज़ थे एंड मैंने पांचों को कवर कर दिया है एंड लगातार आज न्यूज़ आते जा रहे हैं एंड आप भी देखते रहो एंड हेल्पफुल हो तो यार सब्सक्राइब वब्सक्राइब सब कर देना एंड लाइक एंड शेयर जो भी है। एंड इसी तरह के लेटेस्ट अपडेट्स के लिए गाइज आप सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर से ऑन कर देना। मैं आपसे मिलता हूँ किसी और न्यूज़ में किसी नए इंटरेस्टिंग न्यूज़ के साथ, तब तक के लिए जय हिंद एंड thanks for watching.